गाइज आज के वीडियो में हम सीएसएस के फॉन्ट एट्रीब्यूट्स को सीखेंगे और ये सीखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये ऐसे तो देखने में काफ़ी सिंपल से कंसेप्ट्स हैं, पर ये आपकी वेबसाइट की लुक को काफ़ी बदल के रख देते हैं। तो इस वीडियो में हम सीएसएस के सारे फॉन्ट एट्रीब्यूट्स को सीखेंगे और इसके लिए मैं सबसे पहले यहाँ HTML फाइल बना लेता हूँ। तो मैं यहाँ font dot H T M L file बना लेता हूँ और इसमें मैं पूरा एच टी एम एल लिखूंगा। और इसके बाद सबसे पहले मैं एच टी एम एल का बॉयलर टेम्पलेट कोड जनरेट कर लेता हूँ और इसमें हम फॉन्ट्स के बारे में बात करेंगे तो इसे मैं एक टाइटल दे देता हूँ फॉन्ट्स। बस फॉन्ट्स नहीं, मैं इसे सी एस एस फॉन्ट्स कर देता हूँ और इसके बाद मैं इसे सेव करूँगा और यहाँ लाइव सर्वर में ओपन करूँगा तो ये पेज मेरा लाइव सर्वर में ओपन हो जाएगा। और ये देखिए लाइव सर्वर में ओपन हो चुका है और यहाँ सी एस एस फॉन्ट लिख के आ चुका है। अब जैसा कि हम इसमें फॉन्ट्स के बारे में बात करने वाले हैं तो सबसे पहले मैं इसमें कुछ लिख देता हूँ। तो मैं यहाँ पैराग्राफ के अंदर मैं एक स्टेटमेंट लिखता हूँ जो कि यूनिवर्सल ट्रूथ है, Vivek is a good boy, जो कि एकदम सच बात है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और यदि आप भी गुड बॉय या गुड गर्ल हो तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। मैं इसे सेव करता हूँ और ये यहाँ लिख के आ चुका है। अब जैसा कि ये स्टेटमेंट लिखा हुआ है और यदि ये आपको नहीं दिखता है तो आप इसका फॉन्ट साइज़ बढ़ा सकते हैं। तो मैं यहाँ सी एस एस के थ्रू इसके फॉन्ट साइज़ को इंक्रीज़ कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ स्टाइल टैग का यूज़ करता हूँ जिसके अंदर मैं सी एस एस को लिख सकता हूँ और मैं यहाँ पैराग्राफ को टारगेट करता हूँ और सबसे पहली फॉन्ट प्रॉपर्टी जो होती है वो फॉन्ट साइज़ है। और फॉन्ट साइज़ में यहाँ देखिए आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जा रहे हैं। तो इसमें आप कुछ भी पास कर सकते हैं। यहाँ अगर लार्ज, लार्जर, स्मॉलर कुछ भी आप डाल सकते हैं। मैं यहाँ आपको पिक्सल्स में डाल कर दिखाता हूँ। तो यदि मैं यहाँ 34 पिक्सल कर दूँ तो इसका फॉन्ट साइज़ जो है वो इंक्रीज़ हो जाएगा और ये देखिए अब ये कुछ इतना बड़ा हो गया है। इसी तरह यदि मैं यहाँ लार्जर करता तो ये शायद थोड़ा और बड़ा हो जाता। तो मैं यहाँ लार्जर करके दिखाता हूँ और लार्जर नहीं, मैं यहाँ डबल एक्सेल कर देता हूँ और इससे क्या होगा कि ये थोड़ा और ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। तो ये लगभग उतना ही बड़ा रह गया क्योंकि जो डबल एक्सेल है वो उसकी साइज़ इतनी होती है। तो यदि मैं इसे स्मॉलर करूँ, स्मॉल, और इसमें भी ये देखिए काफ़ी ऑप्शंस हैं। यदि मैं एक्स्ट्रा स्मॉल करूँ तो ये काफ़ी छोटा हो जाएगा और ये देखिए अभी ये आपको बिल्कुल दिख भी नहीं रहा है। तो इस तरह से आप इसके फॉन्ट साइज़ को इंक्रीज़ या डिक्रीज़ अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो मैं यहाँ इसे 34 पिक्सल ही कर देता हूँ ताकि आपको सब कुछ दिखता रहे। तो फॉन्ट साइज़ तो हो गया, आप यदि चाहें तो इसमें फॉन्ट वेट भी ऐड कर सकते हैं, जिससे क्या होगा कि ये थोड़ा सा बोल्ड हो जाएगा। तो मैं इसमें फॉन्ट वेट को थोड़ा सा बोल्ड करके दिखाता हूँ। यदि मैं यहाँ लिखूँ बोल्ड तो ये थोड़ा सा बोल्ड हो जाएगा और ये देखिए ये कुछ इस तरह का दिखेगा। यदि मैं इसमें बोल्डर यूज़ करता तो ये थोड़ा सा और ज़्यादा बोल्ड हो जाता। मैं इसे बोल्डर करके दिखाता हूँ और ये देखिए ये थोड़ा सा और ज़्यादा बोल्ड हो गया है। और इसी तरह यदि आप इसमें लाइट करना चाहते हैं तो आप लाइट भी कर सकते हैं। यहाँ पे मैं इसे लाइटर करता हूँ और सेव करता हूँ तो ये देखिएगा इस ये थोड़ा लाइट हो गया है। और यदि आपको फॉन्ट वेट के सारे प्रॉपर्टीज़ को जानना है तो आप इसमें एम डी एन रेफरेंस को ले सकते हैं।
और इसमें क्या होगा कि आपको फॉन्ट वेट के सारे प्रॉपर्टीज़ के बारे में यहाँ लिखा हुआ मिल जाएगा। और ये देखिए, ये सारे फॉन्ट प्रॉपर्टीज़ हैं। मैं चाहता हूँ कि आप इन सारे को यूज़ करके एक बार देखें, ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। और जैसा कि ये फॉन्ट वेट के लिए है, आप चाहें तो इसमें फॉन्ट साइज़ के लिए भी कर सकते हैं। आप यहाँ फॉन्ट साइज़ के एमडीएन रेफरेंस पे जा सकते हैं। ये देखिए, यहाँ फॉन्ट साइज़ का भी एमडीएन रेफरेंस दिया हुआ है और आप इन सारे प्रॉपर्टीज़ को यूज़ कर सकते हैं। तो इन सारे प्रॉपर्टीज़ को तो मैं अभी दिखा नहीं पाऊँगा। मैं चाहता हूँ कि आप इन सारे प्रॉपर्टीज़ को खुद से यूज़ करके देखें और यदि आपको कुछ डाउट हो तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। अब चलिए इसके बाद अगली प्रॉपर्टी को देखते हैं। तो अगला प्रॉपर्टी है फॉन्ट स्टाइल। तो मैं यहाँ लिखता हूँ फॉन्ट स्टाइल और इसमें आप चाहें तो इटैलिक टाइप का जो होता है वो सब आप कर सकते हैं। यहाँ आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, इटैलिक, नॉर्मल, ऑब्लिक, ये सब आप यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ इटैलिक को यूज़ करके दिखाता हूँ। मैं यदि इसे इटैलिक करूँ और सेव करूँ तो ये देखिए ये इटैलिक टाइप का हो गया है। यदि मैं इसमें ऑब्लिक करूँ तो ये ऑब्लिक भी हो जाएगा। मैं इसमें ऑब्लिक करता हूँ, ऑब्लिक, और इसमें नो डाउट ये आपको ऑब्लिक जैसा दिख जाएगा। और शायद इटैलिक और ऑब्लिक दोनों एक ही तरह से दिखते हैं, इसलिए आपको यहाँ कुछ डिफरेंस नहीं नज़र आएगा। और इसी तरह यदि आप इसमें एमडीएन रेफरेंस लेना चाहें तो सिंपली आप इस पर होवर करें और यहाँ क्लिक करेंगे तो आप एमडीएन रेफरेंस पेज पर पहुँच जाएंगे और इसमें ये आपको सारे प्रॉपर्टीज़ यहाँ दिए हुए हैं, आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो ये था फॉन्ट स्टाइल। और इसके बाद चलिए अगली प्रॉपर्टी के बारे में बात करते हैं। तो अगली प्रॉपर्टी है लाइन हाइट, और इसे बताने के लिए मुझे क्या करना होगा कि थोड़े से और टेक्स्ट जनरेट करने होंगे। तो मैं यहाँ लॉरेम यूज़ कर लेता हूँ, लॉरेम 123, और इससे क्या होगा कि 123 टेक्स्ट ऑटोमेटिकली जनरेट हो जाएंगे। अब इसके बाद मैं इसे सेव करूँगा और ये देखिए ये कुछ इस तरह का दिख रहा है। और इसमें से मैं पहले ऑब्लिक को हटा देता हूँ, तो मैं इसे कमेंट कर देता हूँ और इसके बाद मैं इसमें लाइन हाइट को यूज़ करूँगा। तो मैं यहाँ लाइन हाइट लिखता हूँ, लाइन हाइट, और इसमें ये नॉर्मल तो पहले से ही होता है। मैं इसमें 56 पिक्सल्स ऐड करता हूँ और मैं इसे सेव करूँगा तो ये देखिए इसमें क्या होगा। ये देखिए ये वर्टिकली थोड़े से दूर हो गए हैं। यदि मैं यहाँ 56 के जगह 45 कर दूँ, 45, तो ये थोड़े से नज़दीक में आ जाएंगे। ये देखिए, यदि मैं और इसे कम कर दूँ तो ये थोड़े से और सामने आ जाएंगे। और इसमें आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि यदि मैं यहाँ 25 करूँ तो इसमें देखिए ये आपस में ही कोलैप्स होने लगे हैं। यदि मैं इसे और कम करता हूँ, मैं इसे 5 कर देता हूँ, तो ये एक के ऊपर एक मर्ज हो जाएंगे और ये देखिए ये इस तरह का हो गया। तो ये ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि ये जो टेक्स्ट है ये इस टेक्स्ट के टॉप लेफ्ट कॉर्नर से 5 पिक्सल नीचे के बाद से दूसरे लाइन को स्टार्ट करता है। ये अगले वाले लाइन को उसके ऊपर वाले लाइन के टेक्स्ट के टॉप लेफ्ट कॉर्नर से 5 पिक्सल नीचे के बाद से अगले लाइन को स्टार्ट कर देता है, जिसके कारण ये हुआ। तो हमारा टेक्स्ट इसमें 34 पिक्सल का था, जिससे क्या हुआ कि फर्स्ट लाइन तो 34 पिक्सल लिया और ये सेकंड लाइन उसके बाद 5 पिक्सल के बाद ही स्टार्ट कर दिया, इसलिए ये आपस में ही कोलैप्स हो गए। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। और यहाँ मैं इसे वापस से 55 कर देता हूँ, जिससे क्या हुआ कि ये थोड़े से दूर हो जाएंगे और ये देखिए ये इस तरह के दिख रहे हैं। तो ये था लाइन हाइट। और इसके बाद चलिए दूसरी प्रॉपर्टी के बारे में बात करते हैं। तो दूसरा प्रॉपर्टी है फॉन्ट फैमिली।
फॉन्ट फैमिली। और फॉन्ट फैमिली को ऐड करना काफ़ी सिंपल होता है। मैंने इसके ऊपर एक वीडियो भी बना रखा है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और मैं इसमें आपको google fonts को ऐड करके दिखाता हूँ। तो मैं यहाँ सर्च करता हूँ google fonts और इसमें क्या हुआ कि मैं अलग अलग फॉन्ट्स को यूज़ कर पाऊँगा। तो ये देखिए, मैं यहाँ google fonts को ओपन करता हूँ और इसमें क्या हुआ कि मुझे अलग अलग तरह के फॉन्ट्स दिखाई देंगे। ये देखिए, इसमें मैं जो मर्जी वो फॉन्ट को यूज़ कर सकता हूँ। तो मैं ये वाला फॉन्ट आपको यूज़ करके दिखाता हूँ। तो इस फॉन्ट को यूज़ करने में ये देखिए, यहाँ बहुत सारे शेड्स दिए हुए हैं। तो यदि मैं ये वाले शेड को यूज़ करना चाहता हूँ तो मैं सिंपली यहाँ क्लिक करूँगा और उसके बाद मैं इसमें दो मेथड्स के बारे में मैंने आपको एक वीडियो में बता रखा है। तो मैं यहाँ लिंक को यूज़ करता हूँ। तो इसकी स्टाइल शीट को मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ, कंट्रोल सी टू कॉपी, और उसके बाद यहाँ पर मैं इसे ले आकर पेस्ट कर दूँगा, कंट्रोल we to paste. इसके बाद मैं इसमें राइट क्लिक और फॉर्मेट डॉक्यूमेंट कर लेता हूँ, आप भी कर लीजिएगा, जिससे क्या होगा कि यहाँ के इंडेंटेशन एकदम ठीक हो जाएंगे। अब इसके बाद इस फॉन्ट को यूज़ करने के लिए क्या करना है कि यहाँ जो फॉन्ट फैमिली दी हुई है इसे यहाँ से कॉपी करना है और इसमें फॉन्ट फैमिली की जगह पेस्ट कर देना है। तो मैं यहाँ इसे पेस्ट कर देता हूँ और ये वाले सारे font attributes को मैं यहाँ कमेंट कर देता हूँ। अब मैं इसे सेव करूँगा तो ये वाला फॉन्ट इसमें आ जाएगा और यहाँ पर ये देखिए ये फॉन्ट आ चुका है। इसमें मैं थोड़ी सी फॉन्ट साइज़ को इंक्रीज ही कर देता हूँ। तो मैं इसमें इस फॉन्ट साइज़ को वापस से अनकमेंट कर देता हूँ, जिससे कि इसका फॉन्ट साइज़ वापस से इंक्रीज़ हो जाएगा। और ये देखिए वो वाला फॉन्ट इसमें आ चुका है। इसी तरह इसमें जितने भी फॉन्ट्स हैं उन सारे को मैं यूज़ कर सकता हूँ। इसमें आपको जो भी अच्छा लगे आप उसे यूज़ कर सकते हैं। जैसे यदि इसे यूज़ करना हो तो सिंपली आप इसके शेड को यहाँ से सेलेक्ट कीजिए और यहाँ से इसकी लिंक को कॉपी पेस्ट कीजिए और उसके बाद इस फॉन्ट फैमिली को यहाँ से आप यूज़ कर लीजिएगा। तो ये था फॉन्ट फैमिली और मैं आशा करता हूँ कि आपको ये प्रॉपर्टी समझ में आ गया होगा। और यही सारे होते हैं CSS में फॉन्ट के एट्रीब्यूट्स। और यदि आपको इनके बारे में और जानना हो तो आप इनके ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन पर जा सकते हैं। यदि आप इसमें सर्च करेंगे CSS fonts तो इसमें आप मोजिला MDN की डॉक्यूमेंटेशन को पढ़ सकते हैं। और इसमें ये देखिए सारे प्रॉपर्टीज़ को दिए हुए हैं। तो इसमें मैंने फॉन्ट फैमिली आपको बता दी, साइज़ भी बता दिया, एक फॉन्ट स्ट्रेच प्रॉपर्टी भी है। तो मैं चाहता हूँ कि आप इसे खुद से एक्सप्लोर कर लीजिएगा। यहाँ स्टाइल हो गया, वेरिएंट भी आप खुद से एक्सप्लोर कर लीजिएगा और ये तो मैंने आपको बता ही दिया। तो यहाँ से आपको सारे रेफरेंस मिल जाएंगे और ये डॉक्यूमेंटेशन जो है वो काफ़ी अच्छी है। आपको यहाँ से फॉन्ट के सारे रेफरेंस मिल जाएंगे और ये पढ़कर आपको बिल्कुल समझ भी आएगा। तो अब मैं आशा करता हूँ कि आपको ये सारे font attributes समझ में आए होंगे। यदि ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे एक लाइक करना मत भूलना। Thank you so much guys for watching this video and I will be back soon.